वेलकरम अगेन, Learn and Earn WordPress for Beginners. Friends, आज का यह जो टॉपिक है बहुत ही इंपोर्टेंट्स है, यह आपका स्टार्टिंग है, अभी तक जितने भी आपने देखे, उसमें theoretical and practicals था, यह हम यहाँ पर आज इंस्टॉल करेंगे WordPress, How to install WordPress automatically using cPanel. दोस्तों, यह बहुत ही easy way है, और बहुत ही important parts है आपके WordPress learning के उसमें, कि किस तरह से आप WordPress आप live website पर install करेंगे, installing WordPress automatically through cPanel is the easiest and fastest way, you can install WordPress within a two minutes by using the cPanel. दोस्तों, हम दो मिनिट में install कर सकते हैं, बट यहाँ पर मुझे पता है कि आपको शिखाना है, और आपका level बहुत ही basic and beginning level पर हो, यहाँ पर step by step हम जाएंगे, एक एक चीज, specification के साथ मैं आपको explain करूँगा, कि क्यों होता है, कैसे होता है, और वहाँ पर हम installation सिखाएंगे आपको cPanel के थूप, चलते हैं हमारे cPanel में, and friends, वीडियो को like and subscribe करेंगे, continuously इसको share करते रहें, so friends, यह हमारा cPanel का dashboard आपने जैसे देखा होगा, इससे पहले भी पिछले वीडियो में आपने explain किया था, यहाँ पर मैंने एक चोटा सा point miss कर दिया है, बट मैं समझता हूँ कि cPanel में कैसे login करना है, वो आप सब लोगों को आता होगा, जब आप hosting purchase करेंगे, तो आपको username, password मिलता है, उसमें instruction दिया होता है, तो आपको भी साथ-साथ थोड़ा मैनुद करना रहेगा, थोड़ा sense लगाना रहेगा कि किस तरह से आप इसको utilize करें, so friends, जैसे ही आपके पास cPanel का login details आ जाता है, आप login करेंगे, यहां पर यह आपको सारा information, icons दिखेंगे, तो आपको करना है तोड़ा सा scroll, scroll आप करेंगे, तो यहां पर option आता है WordPress का, यह देखिए last में यहां पर option दिया है, एक applications का main topic है, उसके नीचे WordPress manager है, किसी-किसी hosting providers के तुरू different method में दिया होगा, तो आपको search करना रहेगा WordPress, यह पर soft close के नाम से भी आता है, सबसे best way है कि आपको उपर का search bar देख रहा है, आपको यहां पर simply WordPress type कर देना है, आपको किसी भी location पर होगा, कहीं भी होगा, वह आपको यहां से मिल जाएगा, शुरू करते हैं WordPress installation, आपको इस पर click करिए, जैसे ही आप WordPress install करने जाएंगे, यहां पर आपको इस तरह से screen देखेगा, इसमें आप new site पर click करिए, new site पर click करिए, तो देखी हमने यहां पर एक sub domain बनाया था, इसने automatically हमारा sub domain catch कर लिया, हमें यहां पर sub domain पर नहीं click use करना है, हमें यहां पर करना है, show advanced configuration पर click, अगर आपका यहां पर default domain दिखाता है, तो बहुत अच्छा है, अगर आपका in case यहां पर default domain नहीं दिखा रहा है, तो आपको show advanced पर click कर लिजिए, जैसे आप show advanced पर click करेंगे, इसके बाद आप click करेंगे, आपका यहां पर domain आ जाएगा, आपका domain आता है, उसके बाद आप यहां पर ध्यान देनी का लिए चीज़ है, कि यह folder है, तो आप इसको remove कर दीजिए, अगर आपको main website पर install करना है, और आप main website पर ही install करेंगे, तब ही आप सीखेंगे, otherwise आपको सीखने में difficulties आएगे, तो यह part ध्यान देना, यहां से आप इसको निकाल देना, इसके बाद अगर आप advanced configuration में आते हैं, तो आपको यहां पर user देना रहता है, admin user क्या रहेगा, admin का password आपको देना रहता है, admin password again, and इसके बाद आपका email id, यहां पर हम step by step सारी चीज़े admin दे रहते हैं, username में, मैं यहां पर recommend करूँगा कि आप admin ना दें, क्योंकि security purpose से admin देना बहुत ही common username किसी को भी identify होता है, यह मेरा demonstration है, क्योंकि मुझे इसके बाद अभी uninstall करना है, तो मैं यहां पर admin दे रहता हूँ, password आप कुछ भी password यहां पर दे सकते हैं, अपने हिसाब से strong password देजिए, ताके आपको easily आपका website hack ना हो, देखिए कुछ hosting companies यहां पर uptrend password का strength भी लगाता देते हैं, कि आपको maximum जादा से जादा strong password देना रहे, यहां पर आप password दे देजिए, इसके बाद आपको अपना email id दे देना है, जो भी login information है या dashboard के लिए आपको password recover करना होता है, तो इस email id से आप WordPress का password recover करेंगे, इसके आगे है table prefix जो default table prefix रहता है, WordPress का WP है, आप यहां पर WP भी दे सकते हैं, नहीं तो आप change भी कर सकते हैं, security purpose से आप इसको change कर लेजिए, यहां पर हमने यह दे दिया, and create a new database, इसको मैं एक बार आपको वापस से उपर से recap करा देता हूं, सबसे पहले आपको अगर जाना है तो आपको manage advance पे click करना है, उसके बाल आपका main primary domain select करना है, यहां पर आप देहान देजिए कि कुछ भी रहना नहीं चाहिए, आपका कोई भी folder का नाम अकर है तो आप उसको निकाल देजिए, username में आपको admin देना है, sorry username में आपको select करना है admin username, बट आप उसको admin ना दे, and strong password रखिए, आपका retype password कर दिए, उसके आगे आपको active email आई दे रहना है, जिस पर आपका dashboard recover करने का system रहता है, and यह WordPress की website का default title name है, and यह description है, इसको आप change कर सकते हैं, आगे भी हम इसको बताएंगे किस तरह से change करते हैं, table prefix में आप change कर दिजिए, अपने हिसाब से and create a new database, इसके बाद हम click करेंगे install पर, जैसे ही आप install पर click करेंगे, तो automatically आप यहाँ पर देखेंगे, कि WordPress आपका successfully install हो गया, यहाँ पर आपका WordPress का है, वो domain का URL है, उसके नीचे मैंने height किया हुआ है, वो मेरा username and password है, अभी हम click कर देते है, go back to home, आपने यहाँ पर देखा कि किस तरह से, आपका WordPress install हुआ, अभी हम चलते हैं, WordPress की website पर, आपने देखा कि यह हमारा WordPress install हो चुका है, successfully, यह आप domain आपका type कर लीजिए, आपकी browser के address बार में, यहाँ पर यह हमारा title आ गया, यह हमारा tagline आ गया, और यह default theme WordPress की और से install हो गई, so congratulations, एक like करिए वीडियो पर और share कर दीजिए, कि आपका website live हो चुका है, अभी हम इसको आगे step by step modification आपको सिखाएंगे, दोस्तों बने रही है हमारे वीडियो के साथ, thank you for watching, have a nice day, God bless you, good bye.